Hello everyone, welcome once again to SSC T point. मैं शिवम पांडे और फिर से आपके सामने आपका होस्ट और दोस्त। आई थिंक मेरे सारे स्टूडेंट्स काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। आपने थंबनेल देखा होगा तो ही वीडियो देखने आए होंगे। जी हाँ, आज economics में आप एक बहुत इंपॉर्टेंट topic पढ़ने वाले हैं और अगर मैं बात करूँ economics में उस इंपॉर्टेंट topic की तो उसे कहते हैं price elasticity of demand. SSC से लेके उसके पैरेलल जितने भी एग्ज़ाम्स होते हैं economics के इस पार्ट से क्वेश्चंस आते रहते हैं। और सबसे बड़ी बात क्या है कि बच्चे इसको समझ नहीं पाते। इसे कहते हैं मांग की लोच। एक हिंदी में इसे कहा जाता है मांग की लोच, ठीक है, मांग की लोच या price elasticity of demand. तो बेसिकली अब हमें ये जानना है कि price elasticity of demand क्या होती है और इससे रिलेटेड कैसे क्वेश्चन आते हैं। कुल मिला के ये पूरा वीडियो आपको 20 से 30 मिनट के अंदर समझ में आ जाएगा, इससे ज़्यादा ये लगेगा नहीं और बहुत ही आसान शब्दों में आपको समझाया जाएगा। तो आपको करना क्या है, इन्हीं आसान शब्दों को ग्राफ की मदद से आज हम पूरा किससे समझेंगे, ग्राफ की मदद से समझेंगे कि कैसे इसका ग्राफ बनता है। एक बार अगर आपको ग्राफ याद हो गया, अगर एक बार आपको ग्राफ याद हो गया तो मैं गारंटी कहता हूँ कि आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो आपको करना क्या है, मेरे साथ बने रहिए, आराम से वीडियो को देखिए, पॉज कीजिए, जो डाउट्स है उसको कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिए और आज अपना ये topic फिनिश कीजिए। और इसके बाद से, आज से के बाद कभी भी आपसे price elasticity of demand या मांग की लोच का क्वेश्चन आ गया तो कतई छोड़ेंगे नहीं, ठीक है। तो पहले समझते हैं, it is a quantitative statement. ये मात्रा के बारे में बात करता है कि कितनी क्वांटिटी की बात की जाती है। यहाँ किसी भी चीज़ को खरीदते हैं तो कितना ज़्यादा क्वांटिटी होगी उसके बारे में बात की जाती है। Where a law of demand, जो मांग का, मांग का नियम है, जो मांग की नियम है का नियम है, वो एक क्वालिटेटिव मेजर है, वो गुणवत्ता की बात करता है, क्वालिटेटिव की बात करता है। तो इसको तो अभी बाद में पढ़ेंगे, ये अभी मैंने आपको लॉ ऑफ डिमांड नहीं पढ़ाया है। लॉ ऑफ डिमांड जल्दी ही पढ़ेंगे, बट पहले इसको हम फिनिश करेंगे, इसके बाद लॉ ऑफ डिमांड का ही नंबर है, ठीक है। क्योंकि आपको पता है आपकी economics की जो सीरीज चल रही है उसमें आप लगभग एंडिंग पोर्शन पे पहुंच चुके हैं, तो यही कुछ छोटे-छोटे टॉपिक्स पढ़ाने बाकी हैं। तो चलिए चलते हैं और समझते हैं। सबसे पहले इलास्टिसिटी का मतलब होता है लोचदार। आप कहते हैं ना लोचदार, जिसके अंदर लचीलापन हो, elasticity of demand, तो वही कहा जाता है। इलास्टिसिटी का मतलब हुआ क्या, demand change due to the change in the price, मतलब मूल्य चेंज होने पे मांग का चेंज होना, मूल्य के बदलाव पे के बदलाव के साथ, मूल्यों में बदलाव के साथ मांग में बदलाव, मांग में बदलाव, ये तो आम बात है।
बेसिकली अगर देखा जाए रेगुलर लाइफ में तो जिन चीज़ों के मूल्य बढ़ते हैं उसकी मांग में बदलाव आ जाता है, जितनी चीज़ों के प्राइसेस बढ़ जाते हैं उसकी डिमांड घट या बढ़ जाती है। डिपेंड करता है जितनी ज़्यादा प्राइस बढ़ेगी उतनी ज़्यादा डिमांड घटने की पॉसिबिलिटी रहती है। कुछ केसेस को छोड़ के, वो कौन से कुछ केसेस हैं वो मैं आपको पढ़ा दूंगा या थोड़ा बहुत इसमें भी बता भी दूंगा कि किस केसेस में ऐसे होते हैं कि जहाँ मूल्य बढ़ जाते हैं पर मांग वही सेम बनी रहती है। कुछ ऐसी भी चीज़ें आती हैं, लेकिन फ़िलहाल यहाँ पे जानिए कि जब मूल्यों के साथ, प्राइस के साथ डिमांड चेंज होगी, प्राइस बढ़े, डिमांड घटे या डिमांड बढ़े, कुछ भी हो, मतलब प्राइस के साथ साथ दोनों में चेंज देखने को मिले तो वहाँ पे हम इसे कहते हैं इलास्टिसिटी। क्या कहते हैं? इलास्टिसिटी, लोच। ठीक है। वहीं इनइलास्टिक का मतलब होता है no change in the demand, price घटे बढ़े घटे, डिमांड कांस्टेंट। डिमांड क्या है? कांस्टेंट है। इसको कहते हैं डिमांड, डिमांड जो है स्थिर है, मांग, मांग का स्थिर होना कि किसी भी चीज़ के प्राइस घटा दीजिए या बढ़ा दीजिए, पहले जितनी यूनिट इंसान खरीदता था, पहले सौ रुपये में पाँच यूनिट खरीदता था, आज डेढ़ सौ रुपये कर दीजिए, फिर भी वो पाँच यूनिट ही खरीदेगा। इस केस में क्या हो गया, इसे कहते हैं इनइलास्टिसिटी। तो समझ में आ गया, एक स्थिरता है, एक अस्थिरता है। यहाँ अस्थिरता है, यहाँ पे जैसे जैसे कीमतें बढ़ रही हैं वैसे वैसे मांग में चेंज घटना या बढ़ना लगा है। तो मोटी मोटा हमें यही पढ़ना है। ये तो बड़ी सिंपल सी लैंग्वेज हो गई सर, कहीं ना कहीं ये तो डेली लाइफ से रिलेटेड चीज़ें हैं, तो फिर हमें एग्जाम में क्यों नहीं समझ में आती? एग्जाम में ना समझ आने का एक कारण है। क्या कारण है, अगली स्लाइड में समझिए, क्योंकि आपने economics को ग्राफ से नहीं पढ़ा। ग्राफ से क्यों नहीं पढ़ा? अब जान लीजिए यही स्लाइड है जो है, ये सबसे इंपॉर्टेंट स्लाइड है। इस इंपॉर्टेंट स्लाइड को जैसे मैं इंपॉर्टेंट लिख रहा हूँ, वैसे तो पहले आप ये स्लाइड बना लीजिए और इस स्लाइड के नीचे हम कुछ ग्राफ ग्राफ खेलेंगे और उस ग्राफ ग्राफ के बाद आपसे कोई भी सवाल नहीं छूटेगा, ये मैं गारंटी देता हूँ। और इससे रिलेटेड सवाल किसी आने वाले टेस्ट में कर लेंगे जब मैं आपको माइक्रो economics का फिनिश करूंगा। तो चलिए पहले देखते हैं। अब देखिए लिखा है ईडी का मतलब हो गया elasticity of demand. याद रख लीजिएगा, elasticity of demand जो यहाँ पे है वो ईडी है। ये वो वाली ईडी नहीं है जो मैंने आपको पढ़ाया है, जो वित्त मंत्रालय के अंदर आती है, वो वाली ईडी नहीं है। ये वो ईडी है जो हम यहाँ पढ़ने वाले हैं elasticity of demand के अंदर। ठीक है, अब आपको दिख रहा है, देखिए ईडी को, elasticity of demand को पांच कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है। पहला क्या है, जब elasticity of demand जीरो हो, जब मांग की लोच शून्य हो, कहा जाता है जब मांग की लोच शून्य हो, तो याद रखिएगा पूछा जाता है कि मांग की लोच जब शून्य हो तो इसका क्या अर्थ है? लोच जब शून्य हो, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखते चलिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। मांग की लोच जब शून्य है। फिर एक आता है यूनिटरी पोजीशन, ठीक है, यूनिटरी पोजीशन मतलब आप कह सकते हैं मांग की लोच बराबर हो, मांग की लोच बराबर हो, ठीक है, थोड़ा सा बराबर हो गई। एक होता है इनफाइनाइट, जब मांग की लोच अनंत हो, मांग की लोच क्या हो आपकी, इनफाइनाइट हो, अनंत श्रेणी में पहुंच गई कि कोई लेना देना ही नहीं है। और यहाँ पे और इसके बीच की कंडीशन है, ईडी की लोच elasticity of demand equal to one, मांग की लोच बराबर का होने का मतलब जब आपकी elasticity of demand मांग की लोच किसके इक्वल हो, वन के इक्वल हो। अब क्या है वन, ये मैं समझाऊंगा अभी, ठीक है। तीसरा है एक से कम हो और जीरो से ज्यादा हो, एक से कम और जीरो से ज्यादा हो, इसी को कहते हैं लेस देन यूनिटरी। तो याद रखिएगा लेस देन यूनिटरी कहा जाता है, लेस देन यूनिटरी, यूनिटरी का मतलब एक हो गया और लेस देन यूनिटरी का मतलब एक से थोड़ा कम, एक से थोड़ा कम बट जीरो से ज्यादा, जीरो से ज्यादा और एक से थोड़ा कम। अब चलिए इसको मोटी मोटा समझते हैं। और यहीं पे एक और आएगी कि ये यूनिटरी से बैलेंस पोजीशन के बाद अनंत के बीच में भी एक आती है जब एक से ज़्यादा हो, यूनिट मोर देन यूनिटरी, क्या है, more or greater than unitary, जब एक से ज़्यादा हो। अब इसको समझते हैं एग्जाम्पल से, चलिए समझते हैं। पहला है, इसे कहते हैं परफेक्टली इन इलास्टिक, पूरा का पूरा इन इलास्टिक। इसका मतलब क्या है, परफेक्टली इन इलास्टिक डिमांड। इसमें क्या होता है, मूल्य आप बढ़ाइए, पी का मतलब यहाँ पे प्राइस से है, पी का मतलब क्या है, प्राइस, जिसे आप मूल्य कह सकते हैं। ये कह रहा है मूल्य बढ़ाओ या घटाओ, डिमांड में नो चेंज, कांस्टेंट का मतलब डिमांड में नो चेंज। जब किन्हीं वस्तुओं के मूल्यों पे आप उसको बढ़ाएं या घटाएं, किसी भी चीज़ का आप प्राइस बढ़ा दीजिए या घटा दीजिए, उसकी डिमांड पाँच यूनिट पहले थी और आज भी पाँच यूनिट है, चाहे वो आप सौ का बेच रहे हो या पचास का बेचने लगे। उस समय कहा जाता है कि मांग की लोच शून्य है। जीरो elasticity of demand क्या होती है, सवाल ऐसा आएगा, जीरो elasticity of demand क्या है? तो ऑप्शन पहला आपका है कि मूल्यों में वृद्धि के साथ जितनी मूल्य में वृद्धि है उतनी ही मांग में घटोतरी है, तो गलत है। जितनी मूल्य में वृद्धि है उतनी ही मांग में गिरा, बढ़ा, मांग में बढ़ोतरी है तो भी गलत। तीसरा लिखिएगा मूल्य के वृद्धि से वस्तु की मांग पे कोई असर नहीं पड़ता, तो ये आंसर आपका सही है कि due to the change in price, due to the change in price there is a no effect, there is a no effect on the demand. Due to the change in price there is a no effect on demand, that is called, that is called elasticity of demand is zero. समझ में आ गई बात? बड़े सिंपल शब्दों में समझाया मैंने कि जब भी, फिर से सुन लीजिए, जब भी वस्तु का मूल्य घटे, वस्तु का मूल्य बढ़े, मांग में कोई परिवर्तन नहीं, मांग में कोई परिवर्तन नहीं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, यूनिटरी पे आते हैं। इसका मतलब क्या है, देखिए इन सभी को हम परसेंटेज में काउंट करते हैं, याद रखिएगा इसको आप प्रतिशत में काउंट करेंगे। अगर किसी भी चीज का मूल्य जितना बढ़ा है उतना ही उसकी डिमांड घट जाए, जितने परसेंट आपने मूल्य बढ़ाया उतने ही परसेंट अगर उसकी मांग घट गई तो इसको आप क्या कहेंगे, इसको आप कहेंगे यूनिटरी पोजीशन। क्या कहेंगे इसको आप? यूनिटरी पोजीशन कहेंगे। और इसमें यह होता है कि जितनी मांग बढ़ी उतनी ही, जैसे समझिए एक मैं आपको यहीं ग्राफ बनाता हूं, चलिए मान लीजिए कि कोई वस्तु है वाई, तो प्राइस ऑफ वाई की बात करता हूं मैं। पहले ये दस रुपये था, ठीक है, बढ़ के बारह रुपये हो गया। तो देखिए कितने रुपए बढ़ा, दो रुपये बढ़ा। किस पे बढ़ा, दस रुपये पे बढ़ा। परसेंटेज निकालिए इसका, आप कहेंगे सर बीस प्रतिशत बढ़ा। कितना बढ़ा, बीस परसेंट प्राइस बढ़ा दिया। अब quantity of Y, quantity of Y, पहले कितनी क्वांटिटी खरीदी जाती थी, तो सर दस पे दस रुपये का जब मिलता था तो हम बीस यूनिट खरीदते थे। अब बारह रुपये का हो गया तो सोलह यूनिट खरीदेंगे। कितने, सोलह यूनिट खरीदे जा रहे हैं क्योंकि दो रुपये प्राइस बढ़ गए। तो देखते हैं चार रुपये किस पे, बीस पे, पच्चीस सौ, पाँच चौका बीस, मतलब यहाँ पे क्या हुआ, बीस परसेंट मूल्य बढ़ने के कारण डिमांड में बीस परसेंट का घटाव आया। बीस परसेंट प्राइस बढ़ा तो बीस परसेंट ही डिमांड, तो जितनी ज्यादा प्राइस बढ़ी अगर उतनी ही डिमांड घटी, इसको कहते हैं यूनिटरी पोजीशन। इसे क्या कहते हैं, यूनिटरी इलास्टिसिटी। यूनिटरी इलास्टिसिटी याद रखिएगा, मांग की लोच का एक बराबर होना, एक होना, इसे कहते हैं यूनिटरी इलास्टिसिटी। तो पूछ लिया जाए what is the meaning of unitary elasticity, वस्तु का मूल्य थोड़ा बढ़ने पे मांग में ज़्यादा बदलाव होना, वस्तु का मूल्य ज़्यादा बढ़ने पे मांग में थोड़ा बदलाव होना, तो नहीं, वस्तु का मूल्य the price of the goods reach, जितने परसेंटेज रीच हुए उतना ही परसेंट डिमांड घटे, इसीलिए तो कहते हैं इक्वल टू वन। तो अभी समझ में आ गया जीरो को परफेक्टली इनइलास्टिक क्यों कहते हैं? पूर्णतया मतलब elasticity of demand perfectly inelastic, जो बिल्कुल ना हिले। उसमें क्यों? क्योंकि प्राइस घटाओ तुम बढ़ाओ, हम उतना ही खरीदेंगे जितना हमें खरीदना है। यहाँ आप जितना प्राइस बढ़ाएंगे हम उतनी यूनिट कम कर देंगे, हम थोड़ा सा कंजप्शन कम कर देंगे क्योंकि हमारा बजट उतना ही है। ठीक है, अब आते हैं इनफाइनाइट पे। पहले इनफाइनाइट का मतलब समझो तो इसका ग्राफ अगर बनाओ, इसका ग्राफ बनाने की कोशिश करो, ये देखो एक एक्स एक्सिस होता है, एक वाई एक्सिस होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं। एक पे आप प्राइस ले लीजिए और एक पे क्वांटिटी ले लीजिए। तो ये प्राइस ऑफ वाई गुड्स है और ये क्वांटिटी ऑफ वाई गुड्स है। तो बताइए पहले प्राइस कितना था? दस रुपया। अब प्राइस कितना हुआ? बारह रुपये। पहले जब दस रुपये था तो मान लीजिए बीस क्वांटिटी खरीदते थे, अब जब बारह रुपये हुआ तो क्वांटिटी अब कितनी खरीद रहे हैं? सोलह खरीद रहे हैं। भाई कम किया ना। तो इसका ग्राफ कैसा है? ये इसका ग्राफ है। ये क्या है? ये इसका ग्राफ है। अभी मैं अगली स्लाइड पे इसको और अच्छे से समझाता हूँ, डोंट वरी। चलिए अब समझते हैं इनफाइनाइट क्या है। मांग की लोच का अनंत होना, परफेक्टली इलास्टिसिटी, ये है परफेक्टली इनइलास्टिक जब मांग की लोच शून्य हो और मांग की लोच जब अनंत हो, इनफाइनाइट हो, तो परफेक्टली इनइलास्टिक। इसका मतलब क्या है? अब इसका जस्ट अपोजिट होगा। यहाँ पे प्राइस बदल रहा था, डिमांड कांस्टेंट थी, यहाँ पे प्राइस कांस्टेंट है। या क्या है? प्राइस कांस्टेंट है और डिमांड में बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन है, हद से ज़्यादा फ्लक्चुएशन है। अचानक किसी चीज़ पहले दस की थी, मान लीजिए कोई चीज़ दस रुपए की थी, आज भी दस रुपए की है, लेकिन पहले उसकी बीस यूनिट आप खरीदते थे, अचानक इसकी आपने पचास यूनिट खरीदनी शुरू कर दी या पाँच यूनिट शुरू खरीदनी शुरू कर दी। मतलब कंफर्म नहीं है कि कब इसी को जनता पचास यूनिट खरीद रही है और कब यही पाँच यूनिट खरीदी जा रही है, कीमत में तो कोई चेंज नहीं है। तो याद रखिएगा परफेक्टली इनइलास्टिक और इलास्टिक में एक ही फर्क होता है। दोनों हाथ में देखिए, ये कहता है प्राइस, यहाँ डिमांड कांस्टेंट है, यहाँ प्राइस कांस्टेंट है। Demand constant, price constant, price constant तो परफेक्टली इनइलास्टिक, ओके, और अगर डिमांड कांस्टेंट तो परफेक्टली इलास्टिक, गॉट इट। और हल्का सा भी अगर प्राइस और डिमांड में चेंज आया तो फिर आप इन दो कैटेगरी में आएंगे, और इक्वल चेंज आया तो मेरे पीछे वाली कैटेगरी में आ जाएंगे, इसमें आ जाएंगे। जितना प्राइस उतना डिमांड, वन, थोड़ा सा कम ज़्यादा तो या तो ये या तो ये, समझते हैं, या तो ये या तो ये क्या है। अब समझिए, इसे कहा जाता है लेस देन यूनिटरी या रिलेटिवली इनइलास्टिक। दोनों शब्दों का उपयोग याद रखिए, लेस देन यूनिटरी और रिलेटिवली इनइलास्टिक। इसका मतलब क्या हुआ? अब यहाँ पे देखिए, जब दस से बारह हुआ था तो, तो बीस की जगह सोलह खरीदे थे। अब मान लीजिए यहाँ पे प्राइस बढ़ा बीस परसेंट, यही एग्जाम्पल ले लीजिए कि दस रुपए की चीज़ थी बारह रुपये हो गई।
तो अब क्या हुआ, यहाँ 20 की जगह 16 खरीद रहे थे ना, पहले 10 में 20 मिल रही थी, ये प्राइस था, ये क्वांटिटी थी। तो पहले क्या था भाई 10 में 20 खरीदते थे, अब 12 हुआ तो 20% रेट बढ़ गया। लेकिन अब 20% रेट बढ़ गया तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम 20%, लेकिन डिमांड कितनी घटी, डिमांड घटी 15%। अब उसकी जगह मान लीजिए 16 की जगह आप 18 यूनिट खरीद रहे हैं। अब मैं अगर इसे कैलकुलेट करूँ तो ये एग्जैक्ट परसेंटेज नहीं आएगा, लेकिन मोटी मोटा ये दस ही परसेंट आया, ठीक है। तो ऐसा मान लीजिए कि मान लीजिए भाई दस ही परसेंट मान लीजिए थोड़ा सा, तो आप देखिए दस परसेंट या आप अठारह की जगह इसकी सत्रह यूनिट खरीदिए, तीन कर लीजिए भाई, तीन पच्चीस पंद्रह, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे क्या था, प्राइस बढ़ा बीस परसेंट और डिमांड घटी पंद्रह परसेंट। तो जिस जब जितना प्राइस बढ़े डिमांड उसके कंपैरिजन में थोड़ी सी कम घटे, एग्जैक्ट बराबर नहीं, थोड़ी सी कम, तो उसे कहते हैं रिलेटिवली इनइलास्टिक। ये परफेक्टली है, इनइलास्टिसिटी है, लेकिन इससे थोड़ी कम है। क्यों? क्योंकि थोड़ा तो चेंज आया है, पाँच रुपये एक यूनिट का चेंज आया। यहाँ सोलह खरीद रहे थे क्योंकि इक्वल आप कर रहे थे, यहाँ सत्रह यूनिट खरीद रहे हैं, सेवनटीन यूनिट खरीद रहे हैं, मतलब प्राइस बढ़ा बीस परसेंट, डिमांड घटी पाँच पंद्रह परसेंट। तो एकदम एग्जैक्ट ना हो के थोड़ा कम हो, प्राइस में जितना उछाल हो मांग में उससे थोड़ा कम गिरावट आए, तो उसे कहते हैं less than unitary, relatively inelastic. इसमें बहुत ही सिंपल से लैंग्वेज में समझा दिया। अब इसी का अपोजिट यहाँ क्या होगा, अगर प्राइस बढ़ी बीस परसेंट तो डिमांड घटा दी तीस परसेंट। यहाँ पे इसे कहते हैं रिलेटिवली इलास्टिक, क्योंकि यहाँ पे बदलाव ज़्यादा हो रहा है। प्राइस के कंपैरिजन में जब डिमांड में ज़्यादा बदलाव हो तो आप इलास्टिसिटी की तरफ भागते हैं, और वही प्राइस के कंपैरिजन में डिमांड में कम बदलाव हो तो आप इन इलास्टिसिटी की तरफ भागते हैं। तो सारा गेम प्राइस से रिलेटेड है। प्राइस को अपने सामने रख लीजिए, अगर प्राइस के कंपैरिजन में डिमांड में चेंज कम है, डिमांड में चेंज कम है, तो आप इन इलास्टिसिटी की तरफ भागेंगे, याद रखिएगा। फिर इन दो क्राइटेरिया में आएंगे, बराबर है तो यूनिटरी पड़ी है, लेकिन अगर ज़्यादा है तो आप किसकी तरफ भागेंगे, इलास्टिसिटी की तरफ भागेंगे, इतना याद रखिएगा। तो इसे रिलेटिवली इलास्टिक कहते हैं। अब यहाँ पे मान लीजिए वही है, फिर से ले लीजिए कि दस रुपये थे प्राइस, तो आपने क्या कर दिया, बारह रुपये कर दिए। पहले बंदा बीस यूनिट खरीदता था, आज आ गया फोर्टीन यूनिट पे। अब देखिए कितने हैं भाई, छः हैं, पता नहीं सही आ जाए आंसर, वैसे तो मैं पूछूंगा, हाँ बीस पच्चीस थर्टी परसेंट। तो भाई पहले बीस यूनिट खरीदता था, अब कितने, चौदह यूनिट खरीदता। अचानक उसने बस दो रुपये कीमत बढ़ाई, उसने फटाक से गिरा दिया, छः यूनिट की कंजप्शन कम कर दी। तो इसमें क्या हो गया, प्राइस के चेंज होने से डिमांड में बहुत ज़्यादा चेंज आ गया, तो इसे कहेंगे मोर और ग्रेटर देन यूनिटरी। ये यूनिटरी से ज़्यादा है, एक से ज़्यादा है, बैलेंसिंग से ज़्यादा हो गया, क्योंकि यहाँ पे डिमांड ज़्यादा चेंज हो गई। और वहीं जब इनफाइनाइट हो, मतलब प्राइस का क्या हाल है, perfectly elastic demand, price constant कर दीजिए और उसके बाद भी डिमांड में चेंज होती रहे। तो मोटी मोटा यही स्लाइड आपके लिए एनफ है। इसको ऐसे ही लिख लीजिए, वीडियो पॉज कीजिए, इसको लिखिए और अब हम इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देखेंगे, क्योंकि ग्राफ से भी क्वेश्चन आते हैं और ग्राफ से सीख गए तो फिर क्या पूछना। चलिए समझते हैं, ग्राफ देखते हैं। पहले हम समझते हैं जब ये, आप इसे क्या कहते हैं, परफेक्टली इनइलास्टिक, परफेक्टली इनइलास्टिक समझते हैं। जब ईडी जीरो हो तो वही है, प्राइस है, ये क्या है भाई, ये प्राइस है, ये क्वांटिटी है, और वह जो वाई लिखा है वो मान लो भाई वाई गुड्स का नाम वाई है, तो प्राइस बीस से दस हुआ। देखिए अब देखिए ये इस पर आप प्राइस दिखा रहे हैं, इस पर क्या दिखाएंगे, क्वांटिटी दिखाएंगे। पी वाई का मतलब price of Y, Y goods और क्यू वाई का मतलब क्वांटिटी ऑफ वाई गुड्स। पहले दस रुपये प्राइस था, फिर प्राइस क्या हुआ बीस रुपये। पहले भी क्वांटिटी आप बीस खरीदते थे, आज भी, तो ये क्या हुआ, ये ग्राफ ऐसा हो गया। पहले भी बीस थे, दस पे भी हम बीस खरीदते थे, बीस पे भी बीस खरीद रहे हैं। मान लीजिए इसका ऊपर का हिस्सा आप इरेज कर दीजिए, कोई बात नहीं, यहीं पे समझिए, और कलर इसका चेंज कर लीजिए, थोड़ा ज़्यादा बेटर रहेगा, शायद अच्छा दिखे आपको। तो चलिए ग्राफ का कलर थोड़ा चेंज करते हैं। तो दस रुपये पे हम बीस यूनिट खरीदते थे, बीस रुपये पे भी बीस यूनिट खरीद रहे हैं। तो इससे आपको क्या पता चला, जब दस रुपये पे बीस यूनिट खरीदते थे और बीस रुपये पे भी बीस यूनिट खरीद रहे हैं, तो आप कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि ये ग्राफ क्या है, एक्स पे आप कहेंगे कि ये ग्राफ क्या है, ये ग्राफ आपका क्या हो गया, perpendicular of X axis and parallel to Y axis. तो आप कहोगे कि सर ये क्या है, ये वाई एक्सिस होता है और ये क्या होता है, एक्स एक्सिस होता है, ये क्वांटिटी ऑफ वाई है। तो आप कहेंगे सर कहीं ना कहीं अब ये ग्राफ सीधा खड़ा हो गया, सीधा हुआ तो परपेंडिकुलर टू एक्स एक्सिस। तो भाई आप कहेंगे ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में आप पाएंगे कि अगर परफेक्टली इनइलास्टिक है, elasticity of demand जीरो है, क्या है, elasticity of demand जीरो है, उस केस में आपको क्या मिलता है कि ये परफेक्टली इन, तो वाई पे एक्स एक्सिस पे ये परपेंडिकुलर खड़ा हो रहा है, 90 डिग्री बना रहा है, और पैरेलल किसके, देखिए लाइन में गैप बराबर है, तो आप कहेंगे पैरेलल टू वाई एक्सिस। तो आप इस तरह से कह सकते हैं कि जब हम elasticity of demand का ग्राफ बनाते हैं तो हमने कहा कि प्राइस पहले 10 थी, अब 20 हो गई, क्वांटिटी तब भी 20 थी, तो 10 से पॉइंट में 20 पे मैच कर दीजिए, 20 पे भी 20 पे मैच, तो ये लाइन तो सीधी खड़ी हो गई, और सीधी है तो परपेंडिकुलर है एक्स एक्सिस पे, और पैरेलल किसके है, वाई एक्सिस के है, पैरेलल किसके है, वाई एक्सिस के है। तो ये होता है। अब हम बात करते हैं यूनिटरी की, ठीक है। इसमें हमने क्या पाया, देखिए परसेंटेज तो मैंने आपको निकाल के दिखा दिया था कि 20% इंक्रीज हो रहा है प्राइस, तो डिमांड में भी क्या हो रहा है, बीस ट्वेंटी परसेंट का डिक्रीज हो रहा है, ट्वेंटी परसेंट का डिक्रीज हो रहा है। कैसे, ये कैलकुलेट करके अभी पिछली स्लाइड पे दिखाया। तो अब देखिए भाई ये क्या है, वाई एक्सिस, ये है एक्स एक्सिस। अब इस पे आप दिखाएंगे प्राइस और इस पे आप दिखाएंगे क्वांटिटी। इस पे क्या दिखाएंगे, क्वांटिटी। तो अब आप कहेंगे सर पहले प्राइस क्या था, पहले प्राइस दस रुपये था, ये टेन वाला पॉइंट है। अब प्राइस बारह रुपये है। पहले क्वांटिटी कितनी थी, दस रुपये पे, आप कहेंगे सर दस रुपये पे जो क्वांटिटी थी पहले वो थी ट्वेंटी, ट्वेंटी, तो ट्वेंटी का पॉइंट टेन से मैच कर दीजिए, कोई बात नहीं। अब जब बारह रुपये हुए तो अब हम खरीद रहे हैं सोलह, तो अब इसको मैच कर दीजिए। अब इसका ग्राफ बनाइए। आप कहेंगे सर ये ग्राफ तो ऐसा जा रहा है, ग्राफ कैसा जा रहा है, नीचे की तरफ जा रहा है। अब जब नीचे की तरफ ये ग्राफ जा रहा है तो ये थोड़ा सा मतलब इस तरह से जाएगा, मतलब इसको एकदम स्ट्रेट लाइन भी नहीं कहेंगे। ये सोलह पच्चीस का बीस, एक मिनट को मैं बताता हूँ, इसको स्ट्रेट लाइन ना थोड़ा सा, वेट मिनट, हाँ ये ऐसे इंक्रीज करो, ये यहाँ मैच करो, ये यहाँ मैच करो, सॉरी ये मैंने गलत मैच कर दिया, wait let me redo it again. ये था हमारा टेन, ये था हमारा ट्वेल्व, टेन पे ट्वेंटी, ट्वेल्व पे सिक्सटीन, तो ये कुछ ऐसा, एक मिनट ये थोड़ा सा इसको ऊपर से लाते हैं, ये कुछ ऐसा ग्राफ बनता है, ये ग्राफ कुछ ऐसे तर, ऐसे जाता है और इसको कहते हैं रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। इसे आप क्या कहेंगे, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। तो इसे आप कहेंगे कि जो यूनिटरी पोजीशन है, कौन सी है, यूनिटरी पोजीशन है, यूनिटरी पोजीशन जिसमें elasticity of demand इक्वल होती है वन के, सेम परसेंटेज में चेंज होता है। इसमें जो हमारा ग्राफ बनता है इसे हम रेक्टेंगुलर हाइपरबोला कहते हैं। इसे क्या कहते हैं, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। ठीक है, ये हो गया। इसके बाद आते हैं इस पे और समझते हैं ये कैसा है भाई। यहाँ पे हमने क्या पाया कि प्राइस कांस्टेंट है आपकी, क्या है भाई, प्राइस कांस्टेंट है। ये वाई एक्सिस, ये एक्स एक्सिस, प्राइस दिखाइए इस पे, इस पे क्वांटिटी दिखाइए। ध्यान से समझिए, ये ग्राफ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये मैं खुद नहीं पढ़ा रहा हूँ, आपके लिए पढ़ा रहा हूँ। तो देखिए पहले प्राइस दस थी, दस रखिए, फिर प्राइस क्या है आपकी, दोनों बार दस है, और क्वांटिटी क्या थी, पहले दस पे ट्वेंटी थी, दस पे ट्वेंटी थी तो मैच हुआ, ठीक है। अब दस पे क्या है, दस है, दस पे क्या है, ये दस रखिए और ये बीस रखिए, तो अब क्या है, ये हो गया। तो ये तो ग्राफ आप देख रहे हैं फ्लैट आ गया। ये ग्राफ कैसा आ गया, एकदम फ्लैट आ गया, जैसे कि उसमें अलग था और इसमें क्या हो गया, पूरा अलग आ गया, राइट, कोई चेंज ही नहीं आया, फ्लैट है। तो आप कहोगे इसमें क्या पता चल रहा है भाई, इसमें ये ग्राफ सीधा जा रहा है सर, इसमें ग्राफ क्या है, एकदम सीधा जा रहा है। और जब आपका ग्राफ टोटली सीधा जा रहा है तो आप ध्यान से देखो यहाँ पे पैरेलल किसके है, पैरेलल टू एक्स एक्सिस। इसमें क्या होगा, पैरेलल टू एक्स एक्सिस, इसमें एक्स एक्सिस के पैरेलल है, तो परपेंडिकुलर किस पे होगा भाई? ये ऐसे सीधा देखो लाइन, तो इस पे तो परपेंडिकुलर बनाएगी, तो आप कहोगे परपेंडिकुलर टू वाई एक्सिस। तो देखिए फर्क है, फिर से देखिए, जब टोटली इलास्टिक हो, ईडी का मतलब क्या होता है? फुल्ली इलास्टिक। क्या होता है ईडी इनफाइनाइट का मतलब क्या होगा? Elasticity of demand fully elastic. जब प्राइस कांस्टेंट हो, प्राइस क्या हो? कांस्टेंट हो और डिमांड अप एंड डाउन लगी रहे, तो इसमें क्या हुआ, आपको क्या मिला? Parallel to X axis, perpendicular to Y axis. वहीं परफेक्टली इनइलास्टिक, जहां पे कोई चेंज नहीं होता, वहां पे क्या मिला? Perpendicular to X axis and parallel to Y axis. तो ये दोनों अपोजिट हैं, इनको वाइस वर्सा करके आप जोड़ेंगे तो आपको आंसर आसानी से मिल जाएंगे। अब ग्राफ से भी पूछ ले तो क्वेश्चन हमारा हो जाएगा। और यहाँ पे आपने देखा ये कि ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला बना रहा है, क्योंकि जितने परसेंट प्राइस बढ़ रहा है उतने परसेंट डिमांड घट रही है। अब हमारे पास दो केस बचते हैं, कौन सा? ईडी लेस देन यूनिटरी, ये ये क्या है? लेस देन यूनिटरी वाला पोर्शन बचा हमारे पास, और एक क्या है? मोर देन यूनिटरी वाला पोर्शन बचा। तो चलिए इसका देख लेते हैं, लेस देन यूनिटरी और मोर देन यूनिटरी। इसके ग्राफ को अगर आप देखना चाहें तो आप कहेंगे सर इसके ग्राफ के लिए चलिए मैं एक टेबल बना देता हूँ। टेबल यही है सेम की तरह, P Y price of Y quantity of, ठीक है। अब आप ध्यान से देखें, इसका मैं ग्राफ बनाऊं पहले तो इसमें क्या पता था कि जितने परसेंट प्राइस बढ़ता है डिमांड उतने परसेंट नहीं घटती। कैसे? इसका ऐसा था हमारे पास, इसका था जो हमारे पास उसमें ये था कि पहले प्राइस दस रुपये थी तो हम खरीदते थे बीस क्वांटिटी, फिर प्राइस हुई बारह रुपये तो हमने खरीदी सोलह, हमने खरीदी सोलह नहीं आ, आ, उसमें हमने खरीदी थी सेवनटीन। कितनी खरीदी? सेवनटीन खरीदी। क्यों? क्योंकि प्राइस बढ़ी बीस परसेंट और डिमांड घटाई हमने केवल पंद्रह परसेंट। प्राइस बढ़ी बीस परसेंट, डिमांड घटाई पंद्रह परसेंट। तो चलिए इसका ग्राफ बनाने की कोशिश करें। तो आप कहेंगे सर ऐसे ड्रॉ कर दो, ये दस रख लो और ये ट्वेल्व रख लो, ठीक है, और ये मेरा ट्वेंटी है और ये मेरा सेवनटीन है। तो थोड़ा सा गैप कम है इस बार, तो दस पे बीस और बारह पे सत्रह, दस पे बीस और बारह पे सत्रह। तो बताइए इसमें कैसा ग्राफ बनेगा, ये कैसा ग्राफ होगा? ये थोड़ा सा स्टीपर नहीं होगा आपको? ये ग्राफ कैसा होगा? ये ग्राफ थोड़ा सा शार्प होगा इसके कंपैरिजन में, क्योंकि इसमें बीस और सोलह का गैप है, इसमें सत्रह और बीस का गैप है। तो ये ग्राफ ऐसा आएगा, इसे कहते हैं स्टीपर इन स्लोप। इसका स्लोप कैसा होगा? स्टीपर स्लोप होगा, काफी तेजी से झुकता हुआ जाएगा, काफी तेजी से इंक्लाइन होता हुआ जाएगा। तो इसका ग्राफ तो आपका स्टीपर हो गया।
अब आते हैं इस ग्राफ पे, इस पे ईडी पे। इसमें क्या होगा भाई, इसमें ऐसा था कि अगर प्राइस 20% घटा है, बढ़ा है, तो डिमांड 30% घट गई, डिमांड 30% गिर गई। इसका मतलब तो फिर लोचा हो गया। इसका अगर हम ग्राफ बनाएं इंडेक्स, तो इसका इंडेक्स आपका कुछ ऐसा बनेगा। चलो मैं यहाँ बना देता हूँ इसका इंडेक्स छोटा सा और अलग कलर से बना देता हूँ, आपको चीज़ें ज़्यादा बेहतर समझ में आ जाएंगी। आप कहोगे सर अगर इसकी पी वाई पी क्यू को मैं देखूँ तो जब प्राइस दस, जब हम इसकी प्राइस दस रुपये थी और दूसरी जब प्राइस इसकी बारह रुपये हो गई, ठीक है, तो पहले जो यूनिट थी वो बीस थी, अब वो चौदह यूनिट खरीदते हैं। तो जब इसको बनाओगे तो ये कुछ ऐसा दिखेगा। इसको मैं यही बना देता हूँ, चलो इसी में ऐसे बनाया आपने, आपने कहा सर दस रुपये प्राइस और बारह रुपये प्राइस, दस पे बीस, तो चलो ट्वेंटी यहाँ ले ली मैंने, लेकिन अब ये फोर्टीन है, अब क्या है, अब बारह पे कितनी है, फोर्टीन है, तो भाई बारह पे आ रहे हो और तुम फोर्टीन पे आ गए, यहाँ पे धड़ाक से गिर के आ गए, यहाँ पे थोड़ा और नज़दीक आ गए, ठीक है। तो इसके ये ज़्यादा स्टीप था, ये क्या था, ज़्यादा स्टीप स्लोप है, और ये मैंने गैप थोड़ा सा ज़्यादा दे दिया, मैं इसको थोड़ा कम करूँ, थोड़ा सा कम करूँ तो थोड़ा और क्लियर समझ में आएगा, ये स्टीपर नहीं होगा, ये ऐसे कर लो आप, ठीक है। दस पे बीस, तो चलो भाई, और ये बारह पे यहाँ से उठाओ और चौदह पे गिरा दो, तो ये जो है थोड़ा, ये थोड़ा क्या होता है, ये थोड़ा फ्लैटर होता है, ये कैसा होता है, थोड़ा फ्लैटर होता है। तो ये फ्लैटर, ये स्टीपर, ये आपका रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, ये perpendicular to the x axis, parallel to the y axis, और यहाँ पे parallel to the x axis and perpendicular to the y axis. यहीं पे आपकी elasticity of demand से सारी प्रॉब्लम सॉल्व होती है, ठीक है। इतना अगर आपने रेडी कर लिया, ये आपने ग्राफ समझ लिए इस इंडेक्स के थ्रू, ग्राफ बनाना सीख गए, कंडीशन समझना सीख गए, एक दूसरे को को रिलेट करना, जैसे ये इससे रिलेट करेगा, ये इनका आपस में थोड़ा सा अपोजिशन है और ये मिड में आएगा, तो कैसे क्या रिलेट है, एक बार बैठ के वीडियो देखिए, फिर ग्राफ बनाइए अपना। ये देखिए केवल छः स्लाइड का, ये टोटल सिक्स स्लाइड ही मैंने इसमें ऐड की थी। इसको चाहते तो हम बारह पंद्रह स्लाइड का वीडियो बनाते हैं, लेकिन नहीं, आपकी पकड़ ग्राफ से होनी चाहिए इसमें। जब भी आप माइक्रो economics पढ़ते हैं तो हम ग्राफ ग्राफ खेलते हैं। माइक्रो economics चालू हो गया है, आपने economics कभी नहीं पढ़ी कोई बात नहीं, आप बस इन ग्राफ को समझो। देखो ना, ये ग्राफ इतने बड़े प्रॉब्लम में नहीं है, वाई एक्सिस एक्स एक्सिस सबने पढ़ा है सिक्स सेवन एट में, सीधी बात है, चीज़ें बढ़ती हैं तो ऊपर की तरफ जाएंगे और इधर भी ऊपर की तरफ आगे की तरफ जाएंगे, और यूनिट्स मैच कीजिए यार, इजी है।
तो आई थिंक अभी आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। बाकी कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करें। Price elasticity of demand यहीं ख़त्म होता है। इसके बाद मैं आपको लॉ ऑफ डिमांड पढ़ाने वाला हूँ जल्दी। तो आपकी जो अगली वीडियोस होंगी वो होंगी लॉ ऑफ डिमांड। यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं और लॉ ऑफ डिमांड से थोड़े बहुत क्वेश्चन आते हैं, जिससे क्वेश्चन, और अब मैं कोशिश करूँगा आगे से वीडियो में जो आपके टॉपिक होंगे उससे रिलेटेड कम से कम पाँच क्वेश्चन मैं वीडियो के एंड में करवाऊंगा, ताकि आपको ये आइडिया लग जाए कि किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज की वीडियो इतनी ही, मिलते हैं आपसे किसी और लेक्चर में। चीज़ें अच्छी लग रही हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें वीडियोस को, बने रहिए मेरे साथ। मैं शिवम पांडे, मिलता हूँ आपसे कभी और। जय हिंद, जय भारत।